लोटस आयरुवदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे हाथ की उंगलियों में भी हो सकता है गठिया जाने इसके लक्षा कारण और बचाप लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आपसे बोलना चाहूँगा आपने अभी तक हमारे चैनल सब्क्राइब नहीं कहते है तो चैनल को सब्क्राइब करने बेल आइक उनकी घंटी बजा दें जिससे हमारे आने वाली सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिले और वीडियो और खानपान में गळवडी की वजए से लोग कई दरे की बीमारियों का सिकार हो जाते हैं खानपान और जीवन Judicमें खरावी की वजए से ये गटियां की समस्विजया होती है आम तोर पर लोगों को लगता है कि गटिया या अर्थराइबिस की समस्विजया सिर्फ पैरों में ही होती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल बेरी गटिया आपके हाथ में भी हो सकता है, हाथ की उंगलियों में गटिया कई समस्या बहुत गंबीर होती है, और सही समय पर इलाज ना लेने वाकई अन नुक्षान भी होते हैं, इस समस्या सिर्थ बुजूर्व में ही नहीं बलकि योवाव में भी देखने को मिलती है। गठिया की बज़े से आपको उंगलियां सुन हो सकती हैं और कई अन परिशानियां भी हो सकती है। हाथ की उंगलियों में गठिया का काराण। खान पान में गड़बड़ी, भागदोर, भरी जिन्दिकी, जीवन सेली और मोटापे की बज़े से हाथों में गठिया का खत्रा जादा रहता है। आमतोर पर इस समस्या 30-50 साल की उम्रे के लोगों में जादा देखने को मिलती है। लेकिन खान पान में गड़बड़ी और असुंतलित जीवन सेली के बज़े से गठिया का खत्रा कम उम्रे में भी रहता है। मोटापे की बज़े से एस समस्या सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। इसके कारण। इसके अलाबा हातों में किसी तरह का चोट लगने बाँ उम्रे के बज़े से भी इस गंबिर समस्या का खत्रा रहता है। इसके अलाबा जोड़ों में बहुत ज्यादा इरुकेसिट की बढ़ने की बज़े से भी आपको हातों में आर्थराइटिस या गठिया हो सकता है, कुछ लोगों में ये समस्या अनुमानसी कारौन से भी होती है हात की उंगलियों में गठिया के लक्षन हात की उंगलियों में गठिया होने पर ए लक्षन दिखाई देते हैं काम करने में दिक्कत, उंगलियों और जोडों में दर्द, उंगलियों में सूजन, मुठी बंद करने और खोलने में दिक्कत, किसी चीज को पकड़ने में परिशानी, उंगलियों का सुन्नोना, उंगलियों में जहनजनाट, कंप्यूटर या लैप्टॉप पर टाइप करने म बचाओ, हाथ की उंगलियों में गठिया के लक्षुनों को नजर अंदाज नहीं करना चाहिए, इस समस्या में बजन सबसे ज्यादा ध्यान देना चाहिए, ज्यादा बजन वाले लोगों में एस समस्या सबसे ज्यादा होती है, इसलिए बजन कंट्रूर करना चाहिए, इसके हाथों का गर्म और ठंडी सिखाई करनी चाहिए इसके अलाबा यूरिक एसिट को कंट्रोल करें आप हर एक मेना आप अपना ब्लेड टेस्ट करें यूरिक एसिट का टेस्ट करें तो आप उस रिसाब से आप अपना केर कर सकते हैं तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं धन्यवाद